नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, ओआईसी जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज है, उन्होंने आखिरकार कश्मीर पर एक सभा बुलाने की, एक फैसला, एक मीटिंग बुलाने का फैसला कर लिया है। और लेकिन फिर भी आप ये फैसला किया सऊदी ने, तो फिर भी भारत सऊदी और के संबंध इतने मधुर क्यों हैं? भारत ने ऐसा इस पर कोई बड़ा प्रतिक्रिया क्यों नहीं दी? इस पर बात करेंगे। साथ ही भारत और सऊदी ने पूरा इंतजाम कर लिया है कि कैसे पाकिस्तान को घेर कर मारा जाए, खासकर इमरान खान को। और इमरान खान अब बहुत बुरा फंसने वाले हैं, ना वो घर के रहेंगे ना घाट के, ना अब जब उन्हें इस्लामिक कंट्री सपोर्ट करेंगी, ना उन्हें दूसरी तरफ एक और ऑर्गेनाइजेशन बनने वाली थी जो तुर्की और मलेशिया जो सपोर्ट कर रहे थे, वो भी सपोर्ट अब उनसे जाती रहेगी। जी हाँ, इस पर पूरी डिटेल से हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए अपनी वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी यहाँ पर आपको वीडियो मिलती है पर डे दो वीडियो डिफरेंट टॉपिक्स पर। तो दोस्तों सबसे पहले जान लीजिए कि ओआईसी है क्या। दरअसल ओआईसी इस्लामी एक इस्लामिक संगठन है, एक इस्लामिक देशों का संगठन है, एक पंचायत मान लीजिए जिसका मुखिया है सऊदी। सऊदी की इसमें दबदबाहट है और इसी वजह से ये संगठन इतना शक्तिशाली होने के बावजूद भी कश्मीर मुद्दे पर कोई बड़ा फैसला नहीं ले पाया, कश्मीर मुद्दे पर भारत का विरोध नहीं कर पाया, क्योंकि भारत इस समय भारत और सऊदी के संबंध बहुत मजबूत हैं, इतने मजबूत कि कहा जाता है कि कभी ए, इतने मजबूत नहीं रहे इससे पहले। लेकिन इसी संगठन में, जैसे कि हमेशा हर संगठन में होता है, सऊदी के जैसे कि पावरफुल, तो उसे चैलेंज करते हैं हमेशा तुर्की और मलेशिया। ये चाहते हैं कि इसमें जो सऊदी की चौधराहट है वो घट जाए, लेकिन और इसी के लिए उन्होंने इस कश्मीर मुद्दे को एक तरीके से उठाया यूनाइटेड नेशन में भी, जिससे कि पाकिस्तान का सपोर्ट नहीं मिल जाए। और पाकिस्तान का आपको बता दूं कि जितने भी ऑर्गन जो इस्लामिक कंट्रीज हैं, इसमें दो ही देशों की मिलिट्री सबसे मजबूत है, एक तो तुर्की और दूसरा है पाकिस्तान। और पाकिस्तान को और तुर्की का साथ आना, तुर्की चाहता था कि मलेशिया और तुर्की मिलकर एक संगठन बनाए जो ओआईसी की जो चौधराहट है उसे ख़त्म कर दे, और इसी को लेकर पाकिस्तान को साथ ले रहे थे वो। तो पाकिस्तान ने सोचा कि जब ओआईसी में इतनी हमारी जद्दोजहद करने के बावजूद भी सऊदी भारत का साथ इतना ज़बरदस्त दे रहा है कि एक इस पर शब्द भी नहीं बोल रहा है, ना 370 पर, ना एनआरसी पर, ना किसी और मुद्दे पर, तो अब इस पर किया क्या जाए। तो उन्होंने क्या किया कि एक तरीके से ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया सऊदी को कि या तो आप ओआईसी में मुद्दा उठाइए हमारा एक तरीके से कश्मीर का सारा, या फिर हम नया संगठन जो बना रहे हैं हम उसे ज्वाइन कर लेंगे। तो फिर सऊदी के जो विदेश मंत्री थे उन्होंने रोका पाकिस्तान को, पाकिस्तान से बॉयकॉट करवाई इस मीटिंग को, जिससे कि मलेशिया और तुर्की कहा जा रहा है कि नाराज है पाकिस्तान से आज की तारीख में। लेकिन अब सऊदी ने एक डबल गेम खेल दिया भारत के साथ मिलकर। क्या किया भारत और सऊदी ने मिलकर, क्या किया कि देखिए मीटिंग उन्होंने क्या किया कि मीटिंग आज से आज नहीं होगी, आप कह रहे हैं कि मीटिंग करेंगे कश्मीर पर, ठीक है हम करेंगे, लेकिन आज नहीं होगी, वो करवाएंगे हम चार महीने बाद अप्रैल में।
और अब इससे क्या किया कि भारत को टाइम मिल गया। भारत ने क्या किया, पहले तो जो कारगिल का एरिया था वहां पर इंटरनेट जारी कर दिया, साथ ही भारत को सऊदी ने चार महीने का टाइम दिलवा दिया कि इन चार महीनों में आप आराम से कश्मीर में जितने भी रिस्ट्रिक्शन है धीरे धीरे कम कर लीजिए, जिससे कि पाकिस्तान चाहकर भी ओआईसी में कुछ भारत के खिलाफ बोल ही नहीं पाएगा। क्योंकि क्या बोलेंगे क्या कि वहां पर रिस्ट्रिक्शन, जबकि चार महीने तो काफी होते हैं कि भारत इसे खत्म कर सकता है। यहां पर भारत और सऊदी ने एक गेम खेल दिया पाकिस्तान को। और दूसरा चैलेंज ये हो गया है कि देखिए सऊदी की वजह से और भारत की वजह से अब वो तुर्की और मलेशिया के पास दोबारा नहीं जा सकते कि जी कश्मीर पर हमारा साथ दे दीजिए। क्यों वो अब तुर्की और मलेशिया भी कहेंगे कि जी हम जब आपके साथ खड़े हुए थे तो आपने हमारी मीटिंग को बायकॉट कर दिया था, हमारे खिलाफ चले गए थे, सऊदी के पाले में झुक गए थे जब, तो आप अब हम आपका साथ क्यों देते। तो यानी भविष्य में भारत ने एक ऐसा माइंड गेम खेल दिया है सऊदी के साथ मिलकर कि इमरान खान खासकर पाकिस्तान दोनों देश दोनों की इमेज को बहुत बड़ा डैमेज है, साथ कर खासकर इमरान खान जो अपने आप को एक बड़ा रूलर मानते हैं पाकिस्तान का, उनकी इमेज को बहुत बड़ा डेंट पड़ने वाला है लॉन्ग टर्म में। और जो लोग कहते हैं कि ओआईसी में इस तरीके से जाना भारत और सऊदी के संबंधों को खराब कर देगा, तो मुझे ऐसा नहीं लगता दूर दूर तक कुछ होने वाला है। इसका उदाहरण आप देख सकते हैं कि इससे पहले कश्मीर पर जिस देश ने कुछ बड़ी टिप्पणी की, तो ये छोटी टिप्पणी भी की, तो तुरंत हमारे विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता आते थे और इस पर कंडेम करते थे। लेकिन इस बार इतनी बड़ी मीटिंग होने के बावजूद भी सऊदी कुछ नहीं बोल रहा भारत। क्यों? उन्हें पता है कि अगर मान लीजिए चार महीने में रिस्ट्रिक्शन हट भी नहीं पाते तो सऊदी भारत के खिलाफ ऐसा कुछ बड़ा प्रस्ताव लाने भी नहीं देगा। सऊदी इस समय भारत के साथ में बहुत बड़े बहुत मजबूती के साथ खड़ा है, इतना कभी पहले नहीं था। तो ये एक बड़ी बात है। इसके अलावा भारत को भी चाहिए कि इस मामले में बिल्कुल सही स्टांस लिया है। कोई ज़रूरत नहीं है कि हम सऊदी को कंडेम करें, क्योंकि सऊदी ने भारत के साथ मिलकर एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग करी है। और ओआईसी में अगर कुछ हो भी जाता है तो कितना बड़ा कुछ भारत को नुकसान नहीं हो सकता, कोई इतनी बड़ी पावर नहीं है। हाँ, गल्फ में बड़ी पावर है ओआईसी, लेकिन यहाँ पर भारत के सामने उनकी पावर नहीं चलने वाली, क्योंकि इससे पहले भी ओआईसी जब भारत के खिलाफ हुआ करता था तब भी बड़े बड़े प्रस्ताव पास हो जाया करते थे, कुछ फर्क नहीं पड़ता था भारत पर। तो दोस्तों यही मेरी बात थी और यही कहना चाहूँगा कि कई लोग जो कंडेम्ड कर रहे सऊदी को, कोई फर्क नहीं पड़ता है, डीप अंडरस्टैंडिंग का नतीजा है कि भारत को नहीं तो मीटिंग तो वो कल भी करा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है सऊदी को मीटिंग कल भी कराने में, लेकिन चार महीने का टाइम देना का, भारत के लिए काफ़ी है कि, और इसके लिए भारत ने एक, एक तरीके से काम करना शुरू भी कर दिया है। हमने कारगिल क्षेत्र में जो इंटरनेट था वो जारी कर दिया है, धीरे धीरे दूसरे क्षेत्रों में भी इंटरनेट जारी कर देंगे, तब तक रिस्ट्रिक्शन भी हट जाएंगे, तो सब कुछ नॉर्मलसी पर आ जाएगा दोस्तों। और इसके बाद पाकिस्तान कितना ही चीज चिल्ला ले दुनिया भर में, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको कैसा लगा एनालिसिस आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, आप क्या सोचते हैं इस टॉपिक के बारे में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के बाद आपका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। Thank you very much for watching video.